हे गाइस, वर्ब का आप सभी लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे कि part 2 लेकर आओ, तो हम लेकर आ गए हैं। वैसे तो लाइव स्ट्रीम मैंने अभी करी थी, उसमें वर्ब आपका सेकंड पार्ट पूरा कंप्लीट करा दिया है, लेकिन जिन्होंने लाइव स्ट्रीम नहीं अटेंड कर पाए, लाइव स्ट्रीम क्या है काफ़ी बड़ी, काफ़ी लंबी चली थी क्योंकि एक इंट्रोडक्टरी थी, पहली बार हम लाइव आए थे चैनल पर, तो हो सकता है कि वो पार्ट प्राइवेट कर दिया जाए। तो आप ये वाला पार्ट देखो, आपका टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं होगा, आपका टाइम की परवाह करके ये दूसरा पार्ट फिर से मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ। चलो शुरू करते हैं part 2 ऑफ द वर्ब। तो आपकी प्री रिक्विजिट्स क्या है, मतलब आपको ज़रूरत क्या क्या है वर्ब में, किस किस चीज़ की ज़रूरत है जिससे आप वर्ब 100% सॉल्व कर सकते हैं। एक तो आपका टेंस है, आपकी बेसिक वर्ब फॉर्म आनी चाहिए आपको। टेंस मैं इसी वीडियो में कन्वर्ट, आपको बताने वाला हूँ पूरे बेसिक्स से। और बेसिक वर्ब मैंने पिछले पार्ट में 50 वर्ब आपको बताई थी फॉर्म्स, उनको आप याद कर लीजिए। एक्टिव एंड पैसिव ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ेगी इनकी। डायरेक्ट एंड डायरेक्ट पिछले पार्ट में करा चुका हूँ। कंडीशनल सेंटेंस पिछले पार्ट में करा चुका हूँ, तो एक बार ही वो देख लेना, ठीक है। अगर आप पहला पार्ट देखा है तो let's begin the video. Video शुरू करते हैं हम। वीडियो में सबसे पहले अपन कवर करेंगे टेंसेस को, ठीक है। टेंस को कवर करेंगे हम सबसे पहले, जिसे जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था लास्ट वीडियो में पहले पार्ट में कि अगला पार्ट इसका आएगा जिसमें मैं टेंस और जो टेंस कवर करा दूंगा आपके। तो टेंस के बेसिक फॉर्म ये मैं कवर करा दूंगा, जिससे आपकी वर्ब 80% 90% मान लीजिए 95 बोल सकते हैं, टेंस 95% वर्ब को कवर करता है, रूल करता है। तो ये टेंस अच्छे से देखना और बढ़िया से आपका हो जाएगा। तो अपन शुरू करेंगे प्रेजेंट से, ठीक है। ये यहाँ से प्रेजेंट शुरू हो रहा है अपना present, simple present tense. Simple present tense को प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस भी बोलते हैं। कोई हैबिट या कोई काम जो प्रेजेंट में हुआ या फिर है ना, जैसे कोई बाज़ार गया, तो जैसे मैं हूँ तो मैं बाज़ार गया, है ना, तो मैं बाज़ार जाता हूँ, ठीक है। तो आई गो टू मार्केट। राम ने पत्र लिखा, है ना, राम पत्र लिखता है, समझ लो राम की है, है ना, राम पत्र लिखता है, तो Ram writes a letter. Ram बाजार जाता है तो Ram goes to the market. तो इसमें हैबिट की बात होती है ज़्यादातर टाइम, या कोई काम हो हैबिट हैबिचुअल हो रहा है तो राम बाजार जाता है, तो राम की एक, एक नेचर में है राम के कि राम को राम जाते ही जाता है बा-, बाजार। तो उस केस में अपन प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट का यूज़ करेंगे, ठीक है। सिंपल प्रेजेंट में क्या होता है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब की first form S A I S plus object. तो सब्जेक्ट हो गया राम और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है। फर्स्ट फॉर्म में, फर्स्ट फॉर्म के अंदर अगर आपका सब्जेक्ट सिंगुलर है तो एस ए आई एस आता है, वरना एस ए आई एस नहीं आता है। और जो भी बचा हुआ पोर्शन है उसको ऑब्जेक्ट बोलेंगे हम, ठीक है।
अब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस क्या होता है? कोई काम हाल ही में ख़त्म हुआ है उसको प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के थ्रू हम दर्शाते हैं, है ना। तो जैसे राम ने अभी अभी पत्र लिखना समाप्त किया, राम ने पत्र लिखा, अपन ऐसा बोलेंगे उसको, ठीक है। तो इस केस में प्रेजेंट परफेक्ट टेंस हमारा यूज़ होगा। तो <clears throat> एग्जाम्पल के साथ देखते हैं। एग्जाम्पल हमारा होगा कि राम ने पत्र लिखा, ठीक है। तो इसको कन्वर्ट कैसे कर देंगे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस इंग्लिश में? तो Ram has written a letter, Ram ने पत्र लिखा, Ram has written a letter, ठीक है। तो राम क्या है? राम है सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो हैज़ आएगा, वरना हैव आएगा, ठीक है। और हैज़ या हैव दोनों के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म पक्का आएगी, ठीक है। ये याद रखना, ये चीज़ पूछ ली जाती है वर्ब में, ठीक है, प्लस ऑब्जेक्ट, ओके। तो सब्जेक्ट प्लस हैज़ हैव या और उसके साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, ये इसका सिंप्लीफाइड फॉर्मूला है। तो राम ने पत्र लिखा, मैंने बास्केटबॉल खेला, तो I have played the basketball, I के साथ हैव आएगा, सिंगुलर, ठीक है, सिंगुलर प्लूरल हैज़ हैव देख लेना, आता ही होगा आपको, ठीक है। प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस देख लो, कोई काम चल रहा है, अभी भी चल रहा है, रुका नहीं है। जैसे ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, I am making this video, I am creating this video, तो आई हो गया सब्जेक्ट और आई के साथ एम आता है, आपको पता है, और I we they, I we they you के साथ आता है आर, आई के साथ एम, और जो भी सिंगुलर आपके सब्जेक्ट हैं उसके साथ इज़ आता है, ठीक है। तो <clears throat> जैसे I am recording this video, तो सब्जेक्ट हो गया आई, और आई के साथ तो एम आता ही है, और verb plus I N G, verb की first form plus I N G, तो आई एम रिकॉर्डिंग, रिकॉर्ड हो गई आपकी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, और आई एन जी उसके साथ लग जाएगी, तो आई एम रिकॉर्डिंग, और ऑब्जेक्ट हो गया दिस वीडियो, ठीक है। अब प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस देख लो, कोई काम शुरू हुआ है लेकिन अभी तक चल ही रहा है, तो उस केस में प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का यूज़ करेंगे हम। जैसे I have been creating this video since morning, मैं अगर सुबह से एक वीडियो क्रिएट कर रहा हूँ, मान लो सपोज ये वीडियो क्रिएशन में लगा हूँ, सुबह से रिसर्च करी फिर वीडियो बनाई, तो उस केस में अभी भी ये काम चल रहा है, तो मैं यूज़ कर सकता हूँ प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। तो इसमें आएगा I have been creating this video since morning. अब देखो आई हो गया subject, have been, has, have, has been और हैव बीन का वही चक्कर है, हैज़ हैव उसी हिसाब से जो प्रेजेंट कंटिन्यूस में देखा था मैंने, देखा सॉरी उसमें प्रेजेंट परफेक्ट में देखा था, उसी हिसाब से हैज़ हैव आ जाएगा, और वर्ब की first form plus I N G, ठीक है। I have been creating this video, ये सब बचा कुचा जो वर्ब ऑफ का ऑब्जेक्ट में आ जाएगा, वैसे आता नहीं ऑब्जेक्ट में, लेकिन अभी आप सपोज कर लो, ठीक है। तो ये हो गया आपका प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस। अब हम पास्ट देखेंगे ज़रा, ठीक है। सिंपल पास्ट टेंस को पास्ट इंडेफिनिट टेंस ही बोलते हैं। इसका फॉर्मूला होता है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की second form plus object. Past में कोई सिंपल काम हुआ या कोई हैबिचुअल काम हुआ या कोई कॉमन काम हुआ, सिंपल एकदम, है ना, तो उसमें यूज़ करेंगे हम सिंपल पास्ट। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टेंस है सिंपल पास्ट, बिल्कुल अच्छे से याद रखना, क्योंकि वर्ब में most of the time this sentence is used, ठीक है, दिस टेंस सॉरी।
जैसे राम मार्केट गए, बाजार गया राम, है ना, डायनासोर रूल करते थे, ठीक है, अर्थ को पुराने टाइम में, तो ये कुछ फैक्ट वाली बातें हो गई, तो इसमें <clears throat> आपका सिंपल पास्ट आएगा, उसमें वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज़ होगी। डायनासोर रूल्ड द अर्थ, ठीक है, रूल्ड द अर्थ, ओके। आ, जैसे मोहन बाजार गया, अब वो जाता था उस टाइम की बात है, ठीक है, तो सिंपल पास्ट इसमें आएगा, Ram went to the market, okay. अब पास्ट परफेक्ट टेंस की बात करें, कोई काम बहुत पहले अगर कंप्लीट हो चुका है तो अपन परफेक्ट यूज़ करेंगे। अब आप कहोगे सिंपल पास्ट और पास्ट परफेक्ट में अंतर क्या है, वो उसमें भी काम पहले हो चुका है, इसमें भी हो चुका है। अब पास्ट परफेक्ट में कोई स्पेसिफिक काम की बात हो रही होती है, जो काम हैबिट में नहीं आता है आपकी, और आपने एक या दो बार ही उस काम को करा है, अगर आपको सेंटेंस टेंस देख के ये लग जाए कि आपका ये काम बहुत कॉमन नहीं है और आपने एक आध बार ही इस काम को करा है, ये हैबिचुअल काम नहीं है कोई आपका, तो उस केस में पास्ट परफेक्ट यूज़ हुआ हो जाए हो जाएगा, और वो काम बहुत पहले ख़त्म हो जाना चाहिए हमारा। जैसे मैंने नोट्स बना लिए, ठीक है, मैंने नोट्स बना लिए थे, लिए थे, ऐसा कुछ आए ना, थे, तो पास्ट परफेक्ट यूज़ होगा। किया आए तो प्रेजेंट परफेक्ट। मैंने पत्र लिखा, थे तो आ नहीं रहा, लिखा, खी, खे, ऐसा कुछ आए तो प्रेजेंट परफेक्ट, और अगर थे, था, ऐसा कुछ आए तो पास्ट परफेक्ट। जैसे आ, मैंने आ, मैंने माउंटेन माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई की थी, ठीक है, तो I had climbed, I have climbed the Mount Everest, I have summited the Mount Everest, ठीक है। अब पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस की बात हो, पास्ट कॉन्टीन्यूस की बात, सॉरी पास्ट कॉन्टीन्यूस टेंस की बात हो, कोई काम पास्ट में चल रहा था तो उस केस में पास्ट कॉन्टीन्यूस टेंस हमारा इस्तेमाल होगा। जैसे मैं पानी भर रहा था, ठीक है, तो I was filling the water, ठीक है, I was filling the water. अब पास्ट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस की बात हो जाए तो कोई काम चला स्पेसिफिक टाइम पीरियड तक, है ना, तो उस केस में पास्ट परफेक्ट कॉन्टीन्यूस की बात होती है। तो subject plus had been plus verb की first form plus I N G plus object इस केस में आता है, ठीक है। इसमें हैड बीन आता है हेल्पिंग वर्ब के फॉर्म में, तो Ram had been doing that work since morning, ठीक है, ऐसा कुछ। अब सिंस फॉर में क्या कन्फ्यूजन आपकी, सिंस कब यूज़ होगा, फॉर कब यूज़ होगा। सिंस जब यूज़ होगा जब एक स्पेसिफिक टाइम पीरियड नहीं दिया रहे होगा हमको, इन जनरल बता दिया कोई टाइम, जैसे मॉर्निंग की बात कर दी गई, मॉर्निंग में स्पेसिफिक टाइम नहीं दे रखा कि आठ बजे, नौ बजे, छः बजे, पाँच बजे, चार बजे, तो उस केस में हमारा सिंस आएगा। लेकिन अगर स्पेसिफिक टाइम दे रखा है, कोई तारीख दे रखी है, कोई दो मंथ ऐसा पीरियड दे रखा है, दो साल, तो उस केस में फॉर आएगा। और प्रैक्टिस और करेंगे आप स्पेसिफिक और एक जनरल, ये टर्म आप याद कर लीजिए। स्पेसिफिक टाइम की बात हो तो फॉर आएगा, वरना आपका सिंस आएगा। थोड़ी प्रैक्टिस करेंगे इस तरीके की सेंटेंसेस की तो आपको आ जाएगा समझ, ठीक है।
अब फ्यूचर की बात करें, सिंपल फ्यूचर टेंस की बात करें, सिंपल फ्यूचर मतलब फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस, तो इसका होता है subject plus will shall plus verb की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। जैसे <clears throat> मैं पढ़ाई करूँगा तो I will study. अब आप कहोगे विल सेल का चक्कर गया, आई के साथ तो सेल आना चाहिए। तो देखो अगर सेंटेंस पॉजिटिव है, एफर्मेटिव है, तो उस केस में आप विल या सेल विल यूज़ कर सकते हैं हर केस में, और चाहें तो सेल आई और बी के साथ यूज़ कर सकते हैं। लेकिन अगर सेंटेंस इंटेरोगेटिव है, है ना, क्वेश्चन पूछा गया है कोई, तो आई और बी के साथ हमेशा शेल आएगा, ठीक है, आप विल यूज़ नहीं कर सकते। अगर सेंटेंस एफर्मेटिव है तो आप विल हर जगह यूज़ कर सकते हैं, किसी भी टेंस में कोई भी आपके नंबर नहीं काटेगा। फ्यूचर परफेक्ट टेंस देखो, है ना, फ्यूचर परफेक्ट टेंस देख लो। फ्यूचर परफेक्ट टेंस मतलब मैं ये काम कर चुका होऊंगा, ठीक है, तो I will have finished this work. तो सब्जेक्ट हो गया आई विल हैव, आई के साथ तो विल, यस, है ना, सेल भी लगा सकते हो आप, लेकिन सिंपल एफर्मेटिव है तो आप विल भी यूज़ कर सकते हो। आई विल हैव वर्ब की third form completed this work, मैं ये काम कर चुका हूँगा, ठीक है। फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस क्या होते हैं? जो काम फ्यूचर में चल रहा होगा, आप एक्सेप्ट एक्सपेक्ट करेंगे कि वो काम फ्यूचर में चल रहा होगा, तो उस केस में आप फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस का यूज़ करेंगे। जैसे he will be writing, I will be writing a letter, है ना, मैं लेटर लिख रहा हूँगा, मैं पेपर लिख रहा हूँगा, मैं लाइव स्ट्रीम अटेंड कर रहा हूँगा, I will be attending the live stream, I will be attending live stream, ठीक है। Future perfect tense, future perfect tense कोई काम फ्यूचर में समाप्त हो गया होगा, उस केस में आप subject plus will have been, shall have been, shall have been नहीं आएगा इसमें, यूज़ करेंगे वर्ब की first form I N G plus object, ठीक है। I will, my work will have been completed by twelve P M, ठीक है, मेरा काम कंप्लीट हो गया होगा बारह बजे तक, ठीक है, तो इस केस में ये आएगा। अब दो और बचे, फ्यूचर कंटिन्यूस में क्या होगा? फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस वो होता है कि फ्यूचर में ये काम चल रहा होगा। I will be writing a letter, I will be writing the examination, I will be attending the stream. तो इसमें सब्जेक्ट है I will be, shall be का वही चक्कर है, एफर्मेटिव के साथ कुछ विल बी हर जगह आ सकता है, लेकिन <clears throat> इंटरोगेटिव में नहीं आएगा। तो वर्ब की first form plus I N G plus object. Future perfect continuous tense क्या होता है? फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस कि एक काम फ्यूचर में शुरू हुआ और ख़त्म होने का, है ना, ख़त्म होने का पता नहीं दिया गया उसमें। तो मैं बारह बजे से ये काम कर रहा होऊंगा, ऐसा कुछ आए तो फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस की बात हो रही है, ठीक है। अब एक कुछ मोटे मोटे पॉइंट याद कर लूँ कि हैज़ हैव के साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, क्योंकि वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, और हेड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म भी आती है कि वो पास्ट परफेक्ट है। और एक चीज़ और, हैड बीन है ना, इन सब के साथ हैड बीन है, हैज़ बीन है, हैव बीन है, तो आई एन जी फॉर्म आएगी क्योंकि वो कॉन्टीन्यूस टेंस है, प्रेजेंट कंटिन्यूस और पास्ट कंटिन्यूस। और प्रेपोजिशन, प्रीपोजिशन की मैंने बहुत सारी वीडियो बना रखी है, तो जो दो नाउन या प्रोनाउन के बीच जो कनेक्शन करे या फिर है ना के बीच कोई रिलेशन क्रिएट करे या बीच आए उनके, तो उनको प्रीपोजिशन बोलते हैं। तो प्रीपोजिशन के साथ हमेशा आई एन जी फॉर्म आएगी। अब चलो क्वेश्चन शुरू करते हैं। ये क्वेश्चन आपको फाइव, इसको जूम कर लेते हैं, ठीक है। तो एक बार आप वीडियो को पॉज करना, सारे आंसर खुद से देने का ट्राई करना, फिर मैं अब आपको वीडियो को रिज्यूम करना और देखना कि आपके आंसर सारे सही हैं कि नहीं, ठीक है। यहाँ तो आपको पता ही है टॉट आएगा। टॉट क्यों आएगा? क्योंकि आपका देखो पहला स्टेप होता है, एक एक पैराग्राफ है वर्ब का, आपका पहला स्टेप होना चाहिए कि उस पैराग्राफ को पूरा का पूरा आप एक बार रीड कर लें। फिल इन द ब्लैंक्स में जो पर वर्ड है उनको ऐसे जैसा लिखा गया है वैसे रीड कर लें। एक बार पता कर लो कि ये पास्ट में है, प्रेजेंट में, फ्यूचर में है पैराग्राफ। जैसे यहाँ ये हेड दिया है तो इससे पता लगा पास्ट में है यहाँ, ठीक है। और देख लो जरा बिगेन दिया है, मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो यहाँ पर ये पास्ट में है, ठीक है। वॉज दिया है, ये सब इंडिकेशन है कि ये पैराग्राफ आपका पास्ट में है। अब पास्ट में अब आप ये चीज़ समझ गए। अब इसको जूम करते हैं। यहाँ पे हेड दिया है, मैंने कहा था हेड के साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी क्योंकि ये पास्ट कंटिन्यूस टेंस यहाँ पर बन रहा है। अगर हेड बीन वगैरह होता तो ये पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस बनता, लेकिन यहाँ पर हेड सिंपल दिया है और यहाँ पर एक वर्ब दी है, तो इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी, ठीक है। टीच की क्या होती है? टॉट, क्योंकि मैंने कहा था परफेक्ट टेंस यहाँ पर ये बन रहा है, past perfect. Herself read by, ठीक है। अब बाय है, मैंने कहा था प्रीपोजिशन, एक चीज़ याद रखना कि प्रीपोजिशन के बाद वर्ब की आई एन जी फॉर्म आएगी, तो by studying newspaper and magazines that, ठीक है, लाइट अराउंड द हाउस, ठीक है, light around the house at the age of four, क्योंकि ये सिंपल पास्ट है इसलिए लाइट आएगा, ठीक है। At the age of four she could, could के साथ फर्स्ट फॉर्म ही आएगी वर्ब की, इसलिए रीड ही आ जाएगा, ठीक है। Fast and well and she naturally begin, ठीक है, कुड के साथ कुड शुड वगैरह लगाओ तो मोस्ट ऑफ द टाइम ये फर्स्ट फॉर्म ही आएगी, लेकिन हैज़ बीन हैव बीन भी आ सकता है, लेकिन यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म ही आएगी आपकी, क्योंकि सिंपल पास्ट की बात यहाँ करी गई है। सी नेचुरली बिगेन, ठीक है, हैंकरिंग, हैंकरिंग आएगा यहाँ पे, बिगेन हैंकरिंग, ठीक है। After books, the only book in the whole of this enlightened household was something called cooking, है ना, तो ये आएगा बिलोंग्ड उसका, ठीक है, कुकिंग बिलोंग्ड, क्योंकि सिंपल बात हो रही है, ठीक है, सिंपल पास्ट की बात हो रही है। And when she had read this form, this from cover to cover and had learned, learned had आया, हैड के मान बताया था मैंने, हैड के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो लर्नड की थर्ड फॉर्म होती है learned, L A R N T, है ना, लर्नड नहीं आएगी क्योंकि वो वर्ब की सेकंड फॉर्म है, लर्नड टी आएगा आखिरी में। थर्ड सी डिसाइडेड, ठीक है, और देखो यहाँ पे डिसाइडेड आ गया। देखो एक चीज़ और, हैड लर्नड, अब यहाँ पे देखो लर्न तो आ गया, अब यहाँ पे सिंपल पास्ट की बात करी गई है, सी डिसाइडेड, डिसाइड, उसने डिसाइड किया, ठीक है, क्योंकि अब पूरा सिंपल पास्ट में चल रहा है तो पास्ट में चल रहे हैं तो सिंपल पास्ट। सी वांटेड, अब यहाँ पे देखो यहाँ पे सिंपल पास्ट आया, अब यही सेंटेंस कंटिन्यू चल रहा है, अब कंटिन्यू चल रहा है, हमको कोई हिंट नहीं दी गई, हमको यही हिंट दी गई है कि यार ये डिसाइड का डिसाइडेड हो जाएगा। अब यहाँ पर भी वांटेड ही आएगा क्योंकि सेम टेंस यूज़ करेंगे हम, सिंपल पास्ट यहाँ भी यूज़ किया है तो ये सेम सेंटेंस है, सेम सेंटेंस है, कंटिन्यू चल रहा है, तो यहाँ पर भी सिंपल पास्ट ही यूज़ करेंगे, same form of tense use करेंगे। तो ये होपफुली आपको समझ आ गया होगा, पहला पार्ट था ये। अब दूसरा पार्ट देख लेते हैं। दूसरा पार्ट बहुत ही ज़्यादा ईजी है, होपफुली आप पॉज करेंगे वीडियो को और आंसर सारे खुद से देंगे, उसके बाद वीडियो को रिज्यूम करके आंसर चेक करेंगे कि सारे आपके सही हैं या नहीं। तो यहाँ once upon a time in a day when genies and giants, ठीक है, रोम द लैंड। आपका पहले स्टेप है, आपको पैराग्राफ चेक करना है कि किस टेंस में है, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। ये अगर आप पढ़ेंगे तो आपको पता लगेगा ये पास्ट में है, क्योंकि यहाँ ये हेड है, ये यहाँ पे वंस अपॉन अ टाइम पुरानी बात हो रही है, है ना, और बहुत सारी आपकी चीज़ें दे रखी हैं इसमें, जिससे पता लग जाएगा कि ये पास्ट में है, ठीक है। तो देखो when genies and giants roam, अब यहाँ पे ये नॉर्मल बात हो रही, पास्ट की बात हो रही, ये लिखा गया पास्ट है, कोई ऐसा तो काम हो नहीं रहा एकदम से अनयूजुअल, अनयूजुअल कोई काम हो रहा होता तो हम पास्ट परफेक्ट यूज़ करते, लेकिन यहाँ पे एक कॉमन जनरल पास्ट की बात करी गई है, तो यहाँ पे सिंपल पास्ट टेंस यूज़ होगा। तो जाइंट्स रोम्ड, रोम्ड, रोम की सेकंड फॉर्म क्या है, रोम्ड। सिंपल पास्ट में कौन सी फॉर्म आती है, सेकंड, तो इसलिए रोम्ड आया। द लैंड देयर, ठीक है, There lived, अब ये कॉमन बात हो रही है ना, सिंपल पास्ट वाली बात, common lived a farmer named, इसमें भी क्योंकि यहाँ भी देखो सिंपल पास्ट यूज़ हुआ है और एक सेम सेंटेंस चल रहा है, सेम सेंटेंस चल रहा है तो कंटिन्यू इसको करेंगे तो उसमें भी सेम टेंस ही यूज़ होगा। तो यहाँ सिंपल पास्ट यूज़ हुआ था तो यहाँ भी सिंपल पास्ट होगा use. Baba Ayub he lived with his family in a little village by the name Maidan Sabz, ठीक है, because he had a large family to feed Baba Ayub, Ayub, ठीक है, यहाँ हो जाएगा ये सौ, भाई सिंपल पास्ट की बात हो रही है, ठीक है। ही सॉ his days, और यहाँ पर हो जाएगा आपका कंज्यूम्ड, सिंपल पास्ट की बात हो रही है, सिंपल पास्ट में पूरा टेंस चल रहा है। एवरी डे ही लेबर्ड, है ना, तो यहाँ पर लेबर्ड बात होगी क्योंकि सिंपल पास्ट की बात हो रही है। एवरी डे है ना, हैबिट, एवरी डे हैबिट की बात हो रही है। मैंने कहा था जब भी हैबिट वगैरह आए तो सिंपल पास्ट हम यूज़ करेंगे अगर पूरा पैराग्राफ पास्ट में चल रहा है। अगर प्रेजेंट में चल रहा है तो अब हम सिंपल प्रेजेंट यूज़ करेंगे, ठीक है। From down to sun down मतलब सुबह से शाम तक, ठीक है। अब यहाँ कॉमा आ गया, अब एक ब्रेक लग गया, अब एक ब्रेक लग गया। अब ब्रेक के बाद मतलब सेंटेंस ब्रेक है, यहाँ पर सेंटेंस ब्रेक हो गया। अब यहाँ पर डायरेक्टली प्लो आ गया, अब प्लोइंग हो जाएगा ये, ठीक है। प्लोइंग या प्लगिंग भी हो सकता है। यहाँ पर अपन प्लोइंग लिखेंगे क्योंकि है ना, अब सबको पता तो होंगी नहीं वर्ब की सारी फॉर्म्स, तो प्लोइंग हम डालेंगे, प्लगिंग नहीं डालेंगे, प्लोइंग दोनों सही है वैसे। प्लोइंग हम यूज़ करेंगे क्योंकि यहाँ सीधा आपका पार्टिसिपल यूज़ हो गया है, ठीक है, आपका जीरंड यूज़ हो गया है, सॉरी। अब वो छोड़ो वो क्या है, आप तो बस इतना याद रखना कि सेंटेंस ब्रेक हो, कॉमा आए और आपका वर्ब के साथ शुरू हो रहा होगा सेंटेंस, ये यहाँ फिल करने को आ रहा होगा, तो I N G form most probably सही होगी आपकी। Plugging his field and turning, मैंने कहा था अगर सेंटेंस ब्रेक नहीं है तो सेम टेंस अगले में भी आएगा, तो यहाँ पे कोई ब्रेक नहीं है, यहाँ सेम कंटिन्यूएशन में चलते जा रहे हैं ये सारे के सारे, तो इन सब में इसमें जैसे प्लगिंग आ गया तो इसमें टर्निंग आएगा, इसमें टेंडिंग आएगा, तो इन सब में सारे के सारे सेम फॉर्म यूज़ होंगे। तो होपफुली आपको ये समझ में आ गया होगा। बहुत ही ईजी तरीके से लॉजिक के साथ मैंने आपको ये बताया है, ठीक है। तो आपकी यहाँ पर सेकंड पार्ट आपका कंप्लीट होता है वर्ब का। एक बहुत ही ज़रूरी आपसे बात करनी थी कि एक सेकेंड, जो हमारी प्रीमियम नोटबुक्स हैं, है ना, प्रीमियम रिवीजन बुक्स हैं, सॉरी, तो रिवीजन बुक्स ये रिवीजन करने के पर्पज़ से हैं। उन रिवीजन बुक्स में क्या क्या रहेगा, उन रिवीजन बुक्स में एक तो वो बोर्ड के सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरी रिवीजन के लिए कस्टमाइज़ करी गई है, उसमें एक भी चीज़ बाहर की नहीं है कि यार इस टाइम आपके पास टाइम ही नहीं है बाहर की एक्स्ट्रा चीज़ें पढ़ने का, ना उसमें कम चीज़ें हैं ना ज़्यादा चीज़ें हैं। जितनी आपको बोर्ड में सब पूरे पे पूरे मार्क्स आ रहे होंगे सिर्फ उतनी ही चीज़ें उसमें इंक्लूडेड हैं। और हर टॉपिक के बाद उसमें क्वेश्चन है, ऐसा नहीं है कि सारे टॉपिक करा दिए फिर क्वेश्चन ही क्वेश्चन है। हर टॉपिक आप प्रिपेयर करो फिर प्रैक्टिस करो, अपना ये पर्पज़ है। उसमें पास्ट ईयर के भी क्वेश्चन रहेंगे, ऐसा नहीं है बुक से उठा के क्वेश्चन दे दिए हूँ, सारे क्वेश्चन आपके बोर्ड ओरिएंटेड रहेंगे। फिफ्टी रुपये की है, लेना चाहें तो hacker C S at the rate Gmail dot com पर हमको कॉन्टैक्ट कर लें, हम आपको दे देंगे। तो यही थी सेकंड पार्ट की वीडियो हमारी। आप बताओ कि आपको समझ में आई या नहीं आई। होपफुली मैंने तो काफ़ी आपको लॉजिक बताने का ट्राई करा है जितना हो सके इसमें। और यार प्रैक्टिस से बनेंगे आपसे ये क्वेश्चन। और क्या देखना चाहते हैं, थर्ड पार्ट एक आएगा, एक लाइव स्ट्रीम मैंने करी थी उसमें ये पूरी अच्छे से कराई थी, और इसमें भी ट्राई किया है कि सारा का सारा वो जो लाइव स्ट्रीम में हुआ है वो इसमें कवर हो जाए। तो इस वीडियो को शेयर करो यार, चैनल सब्सक्राइब करो, रीच हमें अपनी काफ़ी चाहिए, आवाज़ बुलंद हमें करनी है कि यार अपन बढ़िया कर रहे हैं यूट्यूब पर, और जिससे हेल्प हो रही है आप सबकी। Thank you so much for watching the video. Live stream हमारी हो रही है, आप रात में शुरू हो गई है, दस बजे के अराउंड शुरू होगी, तो आ जाना बोरिया बिस्तर बांध के। इंग्लिश तो हमारी होनी ही होनी है, साथ में एक एक्स्ट्रा सब्जेक्ट लेंगे, मोस्ट प्रॉब्ली केमिस्ट्री या कंप्यूटर लेंगे। Thank you so much for watching the video. Make sure you subscribe this channel, like the video and also share the link for this video.